नमस्कार सर, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बढ़िया हूँ। तो garba जो है, डांडिया जो है, navratri जो है, उनका सीज़न जो है वो आने ही वाला है और मुझे कमेंट्स में बहुत ज़्यादा ये रिक्वेस्ट किया गया कि मैं garba से जुड़े हुए जो स्टेप्स होते हैं वो आप लोगों के लिए एज ए tutorial लेके आऊँ। तो आज का वीडियो होने वाला है उसी के ऊपर। मैं आपको बताऊंगी टॉप टेन बहुत ही इजी garba steps जो आप अपने garba और डांडिया में इस्तेमाल कर सकते हैं और किसी भी महफिल में छा सकते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए जल्दी से शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ ये है कि garba में सिर्फ आपके हाथों का इस्तेमाल होता है। garba और डांडिया दोनों ही डिफरेंट चीज़ें हैं। डांडिया में आप आ, हाथ में दो स्टिक्स जो होती हैं उनको इस्तेमाल करते हैं और garba जो होता है वो प्रॉपर सिर्फ हाथों से ही खेला जाता है, उसमें हाथ ही आपके डांडिया का काम करते हैं। तो आज के सारे स्टेप्स जो हैं वो सिर्फ garba के स्टेप्स होने वाले हैं, जिसमें सिर्फ आप अपने हाथों का इस्तेमाल करेंगे, पैरों का इस्तेमाल करेंगे और बढ़िया से डांस स्टेप हम लोग सीखेंगे। तो सबसे पहला स्टेप ये रहा। दोस्तों, सबसे पहला स्टेप मैं आपके लिए लेके आ रही हूँ कि दोनों हाथ हमारे इस तरीके से ओपन है, दोनों को सेंटर में लेके आके हमको एक बार क्लैप करना है और क्लैप करने के बाद किसी भी चीज़ को पकड़ के हम जब फेंकते हैं तो चले जाओ भाई, ये वाला स्टेप है। सेंटर में हमारी क्लैप लेगी, उसके बाद में राइट साइड में हम उसको एक बार कहेंगे कि भाई जाओ, और ये जब आप जाओ करते हैं तो आपके पैरों की पोजीशन जो है वो ये हो जाएगी। आपने जब क्लैप किया तब मेरे पैर सीधे हैं, बिल्कुल सीधे हैं। मैंने क्लैप किया वन, और अब इसको लेके मैं क्लैप को पकड़ा मैंने और मैंने कहा जाओ, यहाँ से फेंक दिया, जाओ। तो ये एक बार मैंने राइट की तरफ करूंगी और ये एक बार मैं लेफ्ट की तरफ करूंगी। लेकिन जब आपने क्लैप किया तब आपके पैर सीधे हैं और जब आप इसको फेंकेंगे तो आपके पैर जो हैं वो लेफ्ट साइड, जब राइट साइड में फेंकेंगे तो लेफ्ट पैर इस तरीके से ऊपर हो जाएगा। और ये कि ये चीज़ जब आप लेफ्ट साइड करेंगे तो ये पैर ज़मीन पे हो जाएगा, ये पैर ज़मीन पे हो जाएगा और राइट पैर जो है वो आपका इस तरीके से ऊपर हो जाएगा। तो ये इस तरीके से दिखेगा, वन टू, वन टू। आपने पकड़ा और फेंका, पकड़ा और फेंका, और इस तरीके से आपकी बॉडी थोड़ी सी हल्की सी टिल्ट हो जाएगी। तो पैरों की पोजीशन ये हो जाएगी, मैंने आपको बता दिया। जब आप लेफ्ट की साइड में फेंकेंगे तो लेफ्ट पैर जो है वो ज़मीन पे है और राइट पैर जो है वो मेरा थोड़ा आधा हवा में है। और सेम चीज़ जब आप राइट की तरफ करेंगे तो मेरा लेफ्ट पैर जो है वो आधा हवा में है, राइट पैर पूरा ज़मीन पे है। तो one two three four, one two three four. दोस्तों, वीडियो के अंत में मैं आपको म्यूजिक पे भी ये सारे स्टेप्स करके दिखाऊंगी, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अब आते हैं हमारे दूसरे स्टेप की तरफ।
हमारा दूसरा स्टेप में भी सेम सिचुएशन है। आप ज़्यादातर देखेंगे कि garba के जो स्टेप्स होते हैं उनमें पैर जो हैं, पैर की पोजीशन ज़्यादातर यही रहती है। आपका राइट फुट पूरा ज़मीन पे है, आपका लेफ्ट फुट आधा हवा में है। फिर से लेफ्ट फुट आपका ज़मीन पे हो गया और राइट फुट आधा हवा में है। पैरों की पोजीशन यही रहती है, ये वाली जो हम हर डांस में इस्तेमाल करते हैं। एक पैर हवा में रहेगा और एक पैर पूरा ज़मीन पे रहेगा। तो सेकंड स्टेप भी इसी तरीके से है कि आपको एक बार इस तरीके से एल बनाना है। ये एल बन गया, आपको दिख रहा है इस तरीके से एल, एक बार राइट की तरफ और एक बार लेफ्ट की तरफ। और ये सेम चीज़ करते हुए मेरे पैरों की पोजीशन फिर से वही है। मैं लेफ्ट की तरफ करूँगी, लेफ्ट की तरफ करूँगी तो लेफ्ट पैर नीचे है और राइट पैर मेरा ऊपर है। इस तरीके से ये बन गया एल, ठीक है। 90 डिग्री का आपका कोन बन जाएगा एक, ये इस तरीके से एल। और ये कि ये चीज़ जब मैं राइट की तरफ करूँगी तो मेरा लेफ्ट फुट ऊपर है हवा में और मेरा राइट पैर जो है वो पूरी तरीके से ज़मीन पे है। तो ये इस तरीके से दिखेगा, वन टू, वन एंड टू। जब आप धीरे धीरे इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो ये धीरे धीरे आपकी स्पीड में अपने आप आ जाएगा, फास्ट हो जाएगा। वन टू थ्री फोर। तो हमारा फर्स्ट स्टेप था पकड़ो और फेंको। पैरों की पोजीशन फिर से वही थी, एक पैर पूरा ज़मीन पे, एक पैर हवा में। सेम चीज़ जब उल्टी हुई, एक पैर ज़मीन पे, एक पैर हवा में। और सेकंड स्टेप भी हमारा यही है, वन टू एल, एल आपको बनाना है, वन एंड टू। अब आते हैं हमारे तीसरे स्टेप की तरफ। दोस्तों हमारा तीसरा स्टेप है, आपको दोनों हाथों को ओपन करते हुए अपना राइट पैर जो है वो आगे लाना है और अपने बाहों को फैलाना है ऐसे। जब आप भगवान से कुछ मांगते हैं तो इस तरीके से, तो आसमान की तरफ देखना है और अपनी दोनों बाहों को फैलाना है और अपना राइट फुट जो है वो आपका आगे आ जाएगा। जब आप राइट फुट आगे लेंगे तो आपके दोनों हाथ खुल के सामने की तरफ आ जाने चाहिए। और सेम ये चीज़ जब आप रिटर्न बैक करते हैं तो अपने हाथों को वापस लेना है और ये सेम चीज़ पीछे की तरफ हो जाएगी। लेकिन आपके पैरों की पोजीशन जो ये है ना, इसी पैरों की पोजीशन को उल्टा कर दीजिए ऐसे, और ये सेम चीज़ इधर हो जाएगी। आप देखिए मैंने कुछ भी नहीं किया है, मेरा राइट फुट आगे है और मेरा लेफ्ट फुट पीछे पूरी तरीके से ज़मीन पे। अब मैंने कोई चीज़ आगे की तरफ करी और फिर आगे की तरफ करने के बाद सेम चीज़ पीछे की तरफ करी और मेरे पैर सीधे पीछे हो गए। आप देखिए मैंने एक ही जगह पे इधर से उधर किया है, अपनी ही जगह पे मैं आगे से पीछे हुई हूँ, मैंने और कुछ भी नहीं किया है। तो ये स्टेप इस तरीके से दिखेगा, वन टू। पहले आप इस तरीके की प्रैक्टिस करेंगे, फिर इसका आगे का मैं बताती हूँ। वन ये हो गया और टू इस तरफ से हो जाएगा। अब ध्यान ये रखना है कि आप जब पहले फर्स्ट पैरा की तरफ में अपने हाथों को ऊपर करते हैं और आपका पैर जो है वो आगे है और आपने अपने हाथों को ओपन किया, अब जब इसको नीचे लाएंगे तो ये हाथ नीचे आएंगे और अपना चेहरा भी नीचे आएगा। तो वन टू थ्री फोर, आपके पैरों की पोजीशन यही रहेगी। आगे था, एक पीछे था, जब मैं पीछे गई तो मेरे पैर इसी तरीके से पीछे हो गए और आगे थी तो इसी तरीके से आगे हो गए। पैरों को बिल्कुल नहीं हिलाना है, अपनी ही पोजीशन पे सिर्फ आगे और पीछे होंगे। हाथ आगे तो पैर आगे, हाथ पीछे तो पैर पीछे। तो ये इस तरीके से दिखेगा। One two three four, one two three four. एक बार ऊपर, एक बार नीचे, एक बार ऊपर, एक बार नीचे। पैरों की पोजीशन ये थी। जब मैंने आगे किया वन टू, एक बार पीछे किया वन टू, बस पैर अपनी जगह से आगे और पीछे हुए हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब आप हाथों को ऊपर करते हैं तो आपका चेहरा भी ऊपर होना चाहिए और जब आप हाथों को नीचे करते हैं तो आपका चेहरा भी नीचे होना चाहिए। Same position, one two one two. बस यही चीज़ का ध्यान रखना है। बाकी ये स्टेप जो है वो करते हैं तब बहुत सुंदर लगता है। One two one two one two one two. तो इस तरीके से धीरे धीरे जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी बॉडी में अपने आप जो वो लहरानापन है ना वो अपने आप ही आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा तीसरा स्टेप। अब आते हैं हमारे चौथे स्टेप के। दोस्तों हमारा चौथा स्टेप है ये आपकी कोहनी, ये आपकी कोहनी हो गई और कोहनी को मारना है इस तरीके से। जब हम किसी को कोहनी मारते हैं ना, ये वाली, बस यही वाला स्टेप है। बस चारों दिशाएं, पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण, वन बाय वन आपको हर दिशा में एक बार अपनी कोहनी को मारना है। लेकिन जब आप अपनी कोहनी को मारते हैं तो आपके पैरों की पोजीशन, जहां आपकी कोहनी जा रही है वहीं आपका पैर जाएगा। राइट फुट है, राइट कोहनी है मेरी, और कोहनी के साथ ही मेरा पैर आगे की तरफ जाएगा। अगर मैं इधर मारूंगी तो मेरा कोहनी के साथ मेरा पैर इधर जाएगा, इधर मारूंगी तो कोहनी के साथ मेरा पैर इधर जाएगा। तो ये इस तरीके से दिखेगा। One two three and four. चार बीट में हमारा ये स्टेप जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। फिर से हम करते हैं। कोहनी हो गई ये मेरी, ये रही कोहनी, और फर्स्ट मेरा पैर ये रहा। अब मैं इसको आगे की तरफ मारूंगी तो मेरा पैर भी जो है वो भी आगे की तरफ आ जाएगा। वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर। तो ये इस तरीके से दिखेगा। वन टू थ्री फोर। आपका पैर, बस यही ध्यान रखना है कि आपके हाथ के साथ आपका पैर भी मूव करेगा उसी दिशा में। आपने अपना हाथ आगे किया, अपना पैर भी आगे कर लो। वन, जब आप इसको धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे, पहले आप इस तरीके से करेंगे one two three and four.
One two three and four, fast, one two three and four. तो ये इस तरीके से दिखेगा आपकी कोहनी मारने वाला स्टेप। हर स्टेप का मैंने एक नाम दिया है, आप इस तरीके से अपने जहन में, अपने दिमाग में उनको सेट कर सकते हैं, आपको याद रहेंगे वो सारे स्टेप्स। तो अब आते हैं हमारे पांचवें स्टेप की तरफ। पांचवें स्टेप में आपको आपके हाथों को लहराते हुए एक बार राइट की तरफ और एक बार लहराते हुए उनको लेफ्ट की तरफ लेके जाना है, इस तरीके से, वन एंड टू। आपने कभी भी देखा होगा कि जब भी हम गरबा करते हैं तो आपका फेस जो है वो हमेशा हिलता रहना चाहिए, क्योंकि आप एकदम मगन हो जाते हैं डांस करते करते हुए और आपके एक्सप्रेशन जो है वो आपके चेहरे पे दिखने चाहिए। तो एकदम मस्त होके करना है, चेहरा एकदम झूमता हुआ नज़र आना चाहिए, तो इस स्टेप में चार चांद लग जाते हैं। तो बस एक बार राइट की तरफ और एक बार ये चुटकी बजानी है, वन एंड टू, इस तरीके से एक बार राइट एक बार लेफ्ट। लेकिन आप जब ये कर रहे हैं तो आपके पैरों की पोजीशन जो है वो ये है कि जब मैंने राइट की तरफ किया तो मेरे पैर जो है वो इस तरीके से कृष्ण भगवान जैसे चलते ना ऐसे, लेफ्ट पैर जो है वो इस तरीके से यहाँ आधा हो जाएगा और सेम चीज़ मैं इस तरफ करूँगी तो मेरा पैर ऐसे हो जाएगा। लाइट लेफ्ट जो है वो नीचे है और राइट जो है वो पीछे की तरफ में, वन टू थ्री फोर, इस तरीके से आपके पैर रहेंगे। तो ये स्टेप इस तरीके से दिखेगा, वन टू थ्री फोर। आपने देखा मैंने सिर्फ अपने चेहरे को हिलाया और अपने हाथों को हिलाते हुए मैं एक बार राइट की तरफ ले गई और एक बार लेफ्ट की तरफ ले गई, और पैर जो है वो एक बार जब राइट की तरफ है तो राइट की तरफ आ गया और लहराते हुए जब लेफ्ट की तरफ आई तो लेफ्ट की तरफ आ गया। तो ये स्टेप इस तरीके से है, one two three and four. तो ये हो गया हमारा पांचवा स्टेप। आते हैं अब अगले स्टेप की तरफ। दोस्तों ये स्टेप आपने हर गरबा डांस में देखा होगा कि दो बार आपको राइट की तरफ जाना है, फिर दो बार आपको लेफ्ट की तरफ जाना है, फिर आपकी बॉडी जो है वो मुड़ जाएगी और सेम चीज़ फिर से दो बार आपको राइट राइट की तरफ जाना है और दो बार आपको लेफ्ट की तरफ जाना है। हाथों की पोजीशन जब आप जिस तरफ बढ़ रहे हैं उसी तरफ रहेगी। आपके हाथ अगर इधर हैं तो आपको इस तरफ जाना है, आपके हाथ अगर इधर हैं तो आपको इस तरफ जाना है। दो दो की बीट याद रखिएगा। एक बार हम राइट की तरफ जाएंगे, एक बार हम लेफ्ट की तरफ जाएंगे, फिर आपकी बॉडी जो है वो फ्लिप हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी और सेम चीज़ वापस दो बार हम राइट की तरफ जाएंगे और दो बार हम लेफ्ट की तरफ जाएंगे। आठ बीट में हमारा ये स्टेप जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। इस तरीके से दिखेगा, one two three four, one two three four. बहुत ही आसान है। पैर मेरे इस तरीके से जा रहे हैं, one two three four, one two three four. हाथ राइट की तरफ जा रहे हैं तो राइट की तरफ, लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं तो लेफ्ट की तरफ। One two three four five six seven eight.
बहुत ही इजी और बेसिक सा स्टेप था, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। राइट की तरफ दो बार, लेफ्ट की तरफ दो बार, आराम से इजीली तरीके से जाना है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। दोस्तों मैंने अभी आपको जो कोहनी वाला स्टेप सिखाया था, जिसमें आपको अपनी कोहनी जो है उसको मारना है, तो हमने पिछले स्टेप में ये किया था one two three and four, चारों दिशाओं में आपको एक एक बार कोहनी मार रही है, ये स्टेप हो गया था। अब ये वाला स्टेप, दूसरा जो स्टेप है, ये थोड़ा उससे मिलता जुलता ही है, लेकिन ये इसका वेरिएशन अलग है। इसमें आप अपनी कोहनी जो है वो चार बार सामने की तरफ मारेंगे, राइट कोहनी सामने की तरफ चार बार, फिर आपकी बॉडी फ्लिप हो जाएगी, और लेफ्ट कोहनी सामने की तरफ चार बार। तो ये इस तरीके से दिखेगा, one two three and four, flip हो गई body, one two three and four, चार चार बार, आठ बार में अपना बीट जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, हाथ मेरे ये ऐसे हो गए और मैं अपनी कोहनी को इस तरीके से मार रही हूँ, वन टू। आप चाहे तो इस तरीके से अपना लहंगा भी पकड़ सकते हैं, और अपना राइट हैंड अगर मार रहे हैं तो लेफ्ट हैंड से आप अपना लहंगा पकड़ लीजिए, और सेम चीज़ जब आप उल्टी करेंगे तो आप इस तरीके से अपना लहंगा पकड़ लीजिए। तो चार बार मैं सामने मारूंगी, फिर वापस मैं फ्लिप हो जाऊंगी और चार बार मैं फिर से सामने मारूंगी। तो ये इस तरीके से दिखेगा, one two three and four, one two three and four. आखिर में मैं सब म्यूजिक पे करके दिखा दूंगी तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा सातवां स्टेप। अब आते हैं हमारे आठवें स्टेप। दोस्तों आठवें स्टेप में आपको अपने हाथ जो है वो इस तरीके से कर लेने हैं, ये थम्स डाउन, और दोनों को मुझे मैंने अपने कंधे पे लगा लिया। इस तरीके से आप भी अपने कंधे पे लगा लें, और आपका पैर जो है वो इस पोजीशन में रहेगा, एक बार इधर, फिर एक बार बीच में, फिर एक बार इधर। भाई दोनों पैर मेरे ज़मीन पे, अब राइट फुट मेरा ज़मीन पे है और लेफ्ट फुट जो है वो पीछे चला गया, वापस आया ज़मीन पे और इस बार राइट फुट जो है वो पीछे चलेगा। तो ये स्टेप जब हम करेंगे तो इसके पैर के साथ साथ आपके हाथ जो है वो भी कंधे पे जाने चाहिए, इस तरीके से, वन टू थ्री फोर। तो ये इस तरीके से दिखेगा, one two three four, one two three four. Thumbs down है, मेरे कंधे पे है, और मैंने पैरों को इस तरीके से एक बार पीछे की तरफ किया है, फिर वापस अपनी जगह पे और एक बार फिर से पीछे की तरफ, one two three four, one two three four. तो ये हो गया हमारे आठ स्टेप। तो अब आते हैं हमारे नवे स्टेप की तरफ। आपको आपके लहंगे को इस तरीके से थोड़ा सा ऊपर उठा लेना है, दोनों पैर जो हैं वो आपके दिखने चाहिए। अब राइट फुट से एक बार मैं अपने पैर को यहाँ पे मार रही हूँ और उठा के राइट की तरफ रख रही हूँ, और ये करते हुए इस तरीके से उठाना, one और अब मेरा लेफ्ट फुट जो है वो भी उठ के राइट की तरफ आ जाएगा। तो ये चीज़ इस तरीके से दिखेगी, वन टू थ्री फोर। भाई एक बार आपने राइट पैर को उठा के राइट की तरफ रखा, अब लेफ्ट पैर भी उसके पीछे पीछे यहाँ आ गया। फिर हमने लेफ्ट पैर को मार के लेफ्ट की तरफ रखा और राइट पैर भी उठ के इस तरफ आ गया। तो ये इस तरीके से दिखेगा, one two three four, one two three four. अब आप इसको लहंगा उठा के भी कर सकते हैं, आप चाहे तो इस तरीके से भी कर सकते हैं, जैसा आप चाहें, लेकिन आप लहंगा उठा के भी करेंगे तो ये सुंदर दिखेगा। One two three four, one two three four. अब आते हैं हमारे आखिरी दसवें स्टेप की तरफ, जो है चार क्लैप वाला स्टेप। आपको चार बार ताली बजानी है और ताली बजा के आपका हाथ जिस तरफ जाएगा उसी तरफ आपकी अपनी बॉडी भी लेके जानी है। तो भाई मैंने ताली बजा ली है और अपना राइट हाथ जो है वो राइट की तरफ है, तो वन इधर आ गई, अब लेफ्ट की तरफ, टू आगे की तरफ, अब वापस ताली बजा के पीछे की तरफ, दो बार आगे की तरफ, दो बार पीछे की तरफ, थ्री एंड फोर। एक बार आगे, वापस आगे आगे, एक बार लेफ्ट की तरफ, टू, तो मेरे पैर भी आगे आगे, फिर वापस पीछे, तो वापस अपनी जगह पे, और फोर्थ में फिर से अपनी जगह। आपके पैर जो है वो इस तरीके से चलेंगे, वन टू थ्री फोर, वापस वन टू थ्री फोर। आपने राइट फुट आगे रखा, लेफ्ट फुट पीछे, उसके पीछे, फिर इधर गए तो लेफ्ट फुट पहले रखा, फिर राइट फुट आगे। भाई राइट की तरफ जा रहे हैं तो राइट फुट पहले आएगा, लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं तो लेफ्ट फुट पहले आएगा, और बैक भी जब जा रहे हैं तो राइट फुट पहले आएगा और लेफ्ट की तरफ बैक जा रहे हैं तो लेफ्ट फुट पहले आएगा। ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, बाकी ये स्टेप बहुत ईजी है। Clap, one two three and four, ये इस तरीके से दिखा, वन टू थ्री फोर। मैंने राइट फुट के साथ अपना लेफ्ट पीछे आ गया, लेफ्ट बढ़ा, राइट पीछे आ गया, राइट पीछे, लेफ्ट पीछे, लेफ्ट पीछे आ गया, राइट पीछे आ गया। क्लैप चारों दिशाओं में हुई, आगे पीछे आगे पीछे, दो पी दो बार पीछे हो गई, दो बार आगे हो गई। तो क्लैप के साथ आपको आगे बढ़ना है, राइट फुट पहले जाएगा राइट की तरफ, लेफ्ट फुट पहले जाएगा लेफ्ट की तरफ।
तो ये थे हमारे 10 आसान garba steps जिनकी अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा मददगार, हेल्पफुल साबित होने वाले हैं। तो आपको आज का मेरा ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और लोगों तक इसे पहुंचाइएगा ताकि लोगों की भी मदद हो सके। और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आप इसका पार्ट टू भी चाहते हैं क्या या नहीं। तो प्यार दीजिएगा इस वीडियो को और आखिर में देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।